नमस्कार, मैं mrigendra मिश्र आज फिर आपके सामने एक investment की इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं। आज की जो topic है वो है Financial pyramid. मीन्स pyramid एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो साइंटिफिकली प्रूफ हो चुका है कि सबसे स्टेबल है। तो जीवन में हर इंसान चाहती है, चाहता है कि उसकी फाइनेंशियल कंडीशन भी उतनी ही स्टेबल हो, स्टेबिलिटी के साथ वो सारा जीवन में फाइनेंशियल दायित्व पूरा कर सके। तो किस तरह से अपने Financial pyramid को आप सजा सकते हैं उसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो Financial pyramid के स्ट्रक्चर में जो सबसे नीचे का पार्ट है, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो बिगिनिंग में जब आप स्टार्ट करते हैं अपनी financialplanning की, तो सबसे पहले नीचे protection. Protection means what? Protection against untimely death, कि जो अर्निंग मेंबर हैं घर में उनकी अनटाइमली डेथ ना हो जाए, तो उनके डिपेंडेंट के पास सफिशिएंट एक कैश फ्लो बना रहे, तो उसके लिए टर्म इंश्योरेंस सबसे ज़रूरी है। कितनी टर्म इंश्योरेंस होनी चाहिए, कितना इंश्योरेंस होना चाहिए, वो हर इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड करता है कि उसके वो कितना फाइनेंशियली अपने डिपेंडेंट को सपोर्ट करता है, उसी रेशियो में उसकी प्रोटेक्शन या इंश्योरेंस प्लानिंग होनी चाहिए। उसके ऊपर अगर देखेंगे तो जाता है लीकेज, कि लीकेज को हम कैसे प्लग कर सकते हैं। तो लीकेज को प्लग करने के लिए जो सबसे आसान तरीका है, सबसे इंपॉर्टेंट तरीका है कि जो सबसे बड़ी लीकेज है वो है मेडिकल लीकेज। और ये मेडिकल लीकेज कब आती है ये पता भी नहीं चलता। तो उसके लिए सफिशिएंटली कवर्ड, या तो आप उतनी सफिशिएंटली लार्ज किटी बना के रखें, या फिर उसके लिए आपके पास सफिशिएंट इंश्योरेंस कवर हो मेडिकल के लिए, कि मेडिकल इमरजेंसी खुद के लिए भी और अपने डिपेंडेंट के लिए भी, ताकि जब भी इसकी रिक्वायरमेंट आए तो आपको उसमें परेशानी ना हो। साथ ही साथ इंपॉर्टेंट है एक ईएमआई, जो आपने लोन लिया हुआ है, जिस भी कारण से अगर आपने लोन लिया हुआ किसी भी लोन में, उसकी ईएमआई जो आपकी जाती है तो उसको टाइमली कैसे जाए, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट लीकेज है। अगर आपने इसकी प्लानिंग प्रॉपरली नहीं की तो फ्यूचर में आपके फाइनेंशियली कंडीशन, फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ही अनस्टेबल हो जाएगा। तो उस लीकेज को भी ध्यान रखने की ज़रूरत है। उसके बाद आता है कि हम कैसे अपने इन्वेस्टमेंट्स, अपने पैसे को कहाँ कहाँ रखें। तो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे शुरुआत में है शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए हमारे पास प्रोडक्ट्स होनी चाहिए, सेविंग प्रोडक्ट, जिसमें रिटर्न कितना आएगा वो इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि उसमें इंपॉर्टेंट है कि जब भी इमरजेंसी हो, जब भी आपकी शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट हो, वो आप पैसे अपने वहाँ से विड्रॉ कर सकें, निकाल सकें और अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकें। और कोई भी शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट दिखती है अगले साल दो साल के अंदर, तो वो पैसे भी यहीं रखें। उसके बाद आती है मीडियम टर्म, जो तीन चार पाँच साल के लिए पैसे आपको रखने हैं, तो वैसे जगह पे वो पैसे को रखिए, उसमें ऐसे रिटर्न्स आए जो कि एटलीस्ट इन्फ्लेशन को बीट कर सके, यानी आपके टैक्स लायबिलिटीज और इन्फ्लेशन को बीट कर सके। तो हाइब्रिड या डेट टाइप के investment आइडियल होते हैं, जिसमें लिटिल बिट ऑफ इक्विटीज हो मगर अधिकतर प्रोडक्ट जो हो वो डेट में हो। मैं एक जनरल रूल बता रहा हूं, हर इंडिविजुअल के रिक्वायरमेंट सबकी अलग-अलग होती है, रिस्क एपिटाइट अलग-अलग होता है। एक जनरल स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए उस पर आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद आता है वेल्थ क्रिएशन के लिए लॉन्ग टर्म गोल, कि जो भी लॉन्ग टर्म आपके गोल हैं, जो भी वेल्थ क्रिएशन आप करना चाहते हैं वो उसके माध्यम से आप जा सकते हैं उसके बाद। और उसमें आप कहाँ जा सकते हैं, तो इक्विटीज़ में जा सकते हैं। इक्विटीज़ डायरेक्ट हो या म्यूचुअल फंड, पीएमएस, एआईएफ या जितने भी इस तरह के प्रोडक्ट्स हैं वहाँ भी जा सकते हैं। अगर आप ओवरवेट आप चाहते हैं गोल्ड में जाना तो गोल्ड में भी जा सकते हैं। तो ये आपको एक्चुअल वेल्थ क्रिएट करके देता है। कुछ लोग इसमें real estate में भी जाते हैं, जा सकते हैं, मगर हम लोग मानते हैं कि ये जब फुलफिल हो जाए तब उसके ऊपर जाइए। जब स्टेट प्लानिंग करते हैं उस तरह के एसेट्स में जाइए जिसकी लिक्विडिटी कम भी हो, क्योंकि real estate एक ऐसा एसेट क्लास है जिसमें निश्चित रूप से लिक्विडिटी कंपैरेटिवली कॉम्प्रोमाइज्ड होती है। तो उसके बाद आप जाइए real estate जैसे प्रोडक्ट्स में। और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट है कि अगले जनरेशन के लिए जो आपके डिपेंडेंट हैं, आपके बाद उनके पास आपने जो भी एसेट्स क्रिएट किया है, जो भी वेल्थ क्रिएट किया है, वो वेल्थ उनको प्रॉपरली ट्रांसफर हो जाए, तो उसके लिए प्रॉपर स्टेट प्लानिंग या आपके पास एक अच्छा विल बना हुआ हो। अगर इस रूप से अगर आप पूरी की पूरी स्ट्रक्चर को बनाएंगे, ये पूरी स्ट्रक्चर अगर प्रॉपरली बनती है तो फिर आप एक चैन के साथ चीज़ों को समझ भी सकते हैं, देख भी सकते हैं और निश्चिंत भी रह सकते हैं। जो जो आपके पास वेल्थ बढ़ता है, आपका जब ये पार्ट सबसे बड़ा हो जाए तो निश्चित रूप से आपकी नीचे की चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। सेविंग प्रोडक्ट इसकी ज़रूरत तो तब भी पड़ेगी, मगर आपके पास बहुत बड़ा वेल्थ हो तो शायद प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ईएमआई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, शायद इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जब वेल्थ बड़ा होगा तो नीचे की चीज़ें घटती जाएंगी और ये सबसे बड़ा जगह ले लेगा। मगर शुरुआत के दिनों में ये बड़ा नहीं हो सकता, इसको धीरे धीरे बिल्ड करने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये एक बेसिक प्लानिंग है। मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अपनी financial planning की है तो इसको देखें कि आपकी Financial pyramid कितनी स्टेबल है, क्या इसमें ये सारे कंपोनेंट हैं या नहीं है। जब भी मैं टर्म इंश्योरेंस की बात करता हूं, जब भी मैं हेल्थ इंश्योरेंस की बात करता हूं, तो मैं ऑलवेज बात करता हूं कि जिसमें कवरेज सफिशिएंटली लार्ज हो आपकी और प्रीमियम कम से कम हो, करेक्ट। जो जो आपके पास आपकी उम्र बढ़ती है और आपके फाइनेंशियल डिपेंडेंट लोगों की संख्या घटती है, इसकी ज़रूरत आपको घटने वाली है।
करेक्ट। ये वेल्थ क्रिएशन हमेशा लॉन्ग टर्म में होगा, इसको ध्यान रखें। शॉर्ट टर्म में जो लोग पैसा इधर उधर करते हैं, सोचते हैं कि फटाफट साल दो साल में इक्विटी में कुछ कमा लेंगे, तो ये लॉटरी की टिकट निश्चित रूप से नहीं है। पूरे financial planning में मेरी समझ से स्पेकुलेशन का कोई जगह नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि स्पेकुलेशन भी आप रख सकते हैं कुछ, मगर मैं समझता हूं कि स्पेकुलेशन की कोई जगह आपके financial planning में नहीं हो, क्योंकि अगर आप अपनी Financial pyramid को सफिशिएंट स्टेबल रखना चाहते हैं, अच्छा रखना चाहते हैं, आप निश्चिंत होना चाहते हैं, तो ये स्टेबिलिटी की तरफ आपको ले जाता है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप खुद चेक करें या आपके जो भी प्रोफेशनल हो जिनके साथ आप अपनी financial planning आपने किया है या आप investment जर्नी स्टार्ट किए हो, तो उनके साथ बैठ के चेक करें कि क्या ये इस तरह से बना है या नहीं बना है, आपके कैश फ्लो किस तरह से है और ये सारी चीज़ें प्रॉपरली चल रही है या नहीं चल रही है। आपके मन में कोई भी क्वेश्चंस और भी हो investment फाइनेंस से रिलेटेड, तो काइंडली आइए हमारे YouTube चैनल पे कमेंट कीजिए। मैं फिर से वो डिस्क्लेमर दूंगा कि mutual funds are subject to market risk, please read the offer document carefully, और प्लीज़ आप सब्सक्राइब खुद भी कीजिए, और अगर हमारी चीज़ें आपको अच्छी लग रही हैं, चैनल के कंटेंट अच्छे लग रहे हैं, तो बाकी लोगों को भी बताइए। So once again thank you very much, नमस्कार।